नमस्कार, welcome to Bihar civils. मैं हूं Alok Singh और आज के इस video में डिस्कस करेंगे फोर्थ फरवरी 2022 के bihar current affairs, साथ में National और International इवेंट्स भी डिस्कस करेंगे। अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो bpsc, cdpo, Bihar SI, Bihar SSC या फिर Bihar के दूसरे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की, तो आप bihar civils को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। PDF आपको हर दिन की तरह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए without any further delay let's start. Which death anniversary of Bihar's first chief minister Shri Krishna Singh has been observed on thirty first January 2022? 31 जनवरी 2022 को Bihar के पहले मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह की कौन सी पुण्यतिथि मनाई गई है? तो Bihar के जो पहले चीफ मिनिस्टर थे कृष्ण कृष्ण सिंह, ऑब्वियसली ये बिलोंग करते थे इंडियन नेशनल कांग्रेस से, ठीक है। तो और इनका जन्म हुआ था ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर 1887 को, और ये कहाँ पे हुआ था? नवादा में, ठीक है, Bihar का नवादा जिला। और इनकी डेथ, यहाँ पे मृत्यु के डेथ के बारे में पूछी जा रही है। डेथ कब हुई थी? 31 जनवरी 1961 को इनकी डेथ हुई थी। कहाँ पे? पटना में, ठीक है। तो ये इनका हो रहा है sixty first death anniversary celebrate यानी ऑब्जर्व किया गया है। Option C is the correct answer. यहाँ से आपसे मैं सवाल पूछूंगा, बताइए चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार जो हैं वो Bihar के कौन से नंबर के चीफ मिनिस्टर हैं? कमेंट में बताइए, मैंने पहले के video में आपसे डिस्कस भी किया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। Which district of Bihar has topped in the NITI Aayog delta ranking of aspirational district? Bihar का कौन सा जिला आकांक्षी जिलों की नीति आयोग की डेल्टा रैंकिंग में शीर्ष पर रहा? तो ये कौन सा जिला है? ये जिला है Khagaria. Option D is the correct answer. और नीति आयोग का ये एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट रैंकिंग होता है, जो ये जो मैं रैंकिंग आपको बता रहा हूँ बेस्ड ऑन नवंबर। जी हाँ, नवंबर के डेटा था, बट ये रिलीज़ हाल में हुआ है, ठीक है। ये चीज़ें भी आपको ध्यान रखना है। वैसे टाइम टू टाइम ये जो एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट का रैंकिंग है वो निकलता रहता है।
अब यहाँ पे क्वेश्चन अराइज होता है कि ये जो रैंकिंग है आखिर क्या है, ये किस तरह की रैंकिंग है एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट की, या फिर ये किस पे आधार किस आधार पे ये रैंकिंग निकाली जाती है, ये नीति आयोग किस आधार पे ये रैंकिंग निकालता है। तो देखिए, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम, ठीक है, ये इसको पीएम मोदी ने लॉन्च किया था 2018 में। कौन सा प्रोग्राम है? Aspirational district programme. इस प्रोग्राम के तहत पूरे देश के, ठीक है, पूरे भारत के 112 अंडर डेवलप्ड डिस्ट्रिक्ट, मैं रिपीट करता हूँ, अंडर डेवलप्ड जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनको रैंक दिया जाता है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा उनका इंफ्रास्ट्रक्चर हो या हर जो भी चीज़ें हैं वो बहुत ही पुअर है, उनको सुधार लाने के लिए, उनमें इम्प्रूवमेंट लाने के लिए और पूरे देश में 112 ज़िलों को सेलेक्ट किया गया था अंडर एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम। और मैं बता दूं, इन 112 ज़िलों में से 13 ज़िला जो है ना वो Bihar से चुना गया था। मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, ये याद रखिएगा। अब यहाँ पर अच्छा ठीक है, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट को पीएम मोदी ने लॉन्च किया। एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम में आखिर किस बेसिस पे ये लोग रैंक करते हैं? तो देखिए, रैंकिंग का पाँच छः बेसिस है, आधार है, जैसे हेल्थ एंड न्यूट्रिशन पे, ठीक है, इसके आधार पे कैसा वहाँ उस ज़िले का हेल्थ एंड न्यूट्रिशन है, उस ज़िले का एजुकेशन क्या है, शिक्षा, ठीक है, फिर उस ज़िले का agriculture agriculture and water resources कैसा है, ठीक है, इस चीज़ पे भी रैंकिंग करी जाती है। फिर है उस ज़िले का फाइनेंशियल फाइनेंशियल इंक्लूजन, स्किल डेवलपमेंट, ठीक है, और बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर। तो ये कुछ आधार हैं जिनके आधार पर ये रैंकिंग दी जाती है, टाइम टू टाइम यह रैंकिंग निकाली जाती है, ठीक है। तो बहुत ही ये इम्पोर्टेंट है। और यहाँ पे आप देख पाओगे खगड़िया ज़िला कहाँ पे है, तो ये यहाँ पे है Patna, the capital of Bihar. और इसके ईस्ट की तरफ आप जाओगे तो बेगूसराय मिलेगा, इससे बॉर्डर लगे हुए, और बेगूसराय के बाद आप जाओगे तो ये वाला ज़िला आपको मिलेगा खगड़िया, ठीक है, ये वाला ज़िला है खगड़िया, तो इसको भी याद रखिएगा। और जमुई जो था ना, जमुई सेकंड पोजीशन पे था, और थर्ड पे राजस्थान का कोई ज़िला था, ठीक है, मैं थोड़ा सा भूल रहा हूँ। Next question, which Indian athlete has been nominated for the Laureus World Breakthrough of the Year? क्या है? World Breakthrough of the Year 2002 award के लिए नॉमिनेट किए गए हैं। किस भारतीय एथलीट को Laureus World Breakthrough of the Year 2022 पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया है? याद रखिए अभी इन्होंने इस अवार्ड को जीता नहीं है, बल्कि नॉमिनेट ही इन्हें किया गया है और नॉमिनेशन भी अपने आप में एक बहुत बड़ा अचीवमेंट होता है। जी हाँ, पूरी दुनिया में छः लोगों को इसके लिए चुना गया है, सेलेक्ट किया गया, नॉमिनेट किया गया है, आप कह सकते हैं, ठीक है। उनमें एक भारतीय हैं और वो कौन है? यह है Neeraj Chopra. Option A is the correct answer. और इसके पहले भारतीय अगर इंडियन की बात करें तो ये थर्ड इंडियन है जिनको नॉमिनेट किया गया है World Breakthrough of the Year 2002 Laureus World Breakthrough के लिए। इसके पहले विनेश फोगाट, विनेश फोगाट को किया गया था जो कि रेसलर, रेसलर हैं, और उसके पहले सचिन तेंदुलकर को किया गया था नॉमिनेट, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। और ये, ये थर्ड पे है और पूरी दुनिया में छः लोगों को सिलेक्ट किया गया, उनमें नीरज चोपड़ा को। अब इन्हें ये अवार्ड मिलता है या नहीं मिलता है वो देखना होगा। एंड ऑफ कोर्स नीरज चोपड़ा का कौन भूल सकता है इनका वो गज़ब का आइकॉनिक थ्रो। इस बार जो 2020 का टोक्यो ओलंपिक्स हुआ उसमें 87.558 मीटर इन्होंने जैवलिन का थ्रो किया। कितना? 87.58 मीटर, और इन्होंने इसमें गोल्ड जीता इंडिया के लिए, और यही सिर्फ गोल्ड था इंडिया का, तो ये भी याद रखिएगा। नीरज चोपड़ा का इंडियन आर्मी में क्या पोजीशन है? सूबेदार का, सूबेदार नीरज चोपड़ा। तो सूबेदार नीरज चोपड़ा को हाल ही में अवार्ड दिया गया था परम विशिष्ट सेवा मेडल, ठीक है, परम विशिष्ट सेवा मेडल इन्हें हाल ही में दिया गया है। पूरे देश में 12 स्पोर्ट्स पर्सन को दिया गया है मेजर ध्यान चंद खेल रत्न अवार्ड।
ठीक है, पूरे देश में 12 स्पोर्ट्स पर्सन को, इनमें से एक कौन है? यह है Neeraj Chopra. Question number 4, the lunar new year 2022 marks the start of the year of which animal? तो चंद्र नौ वर्ष 2022 किस जानवर के वर्ष की शुरुआत का प्रतीक है? तो ये माना जाता है ईयर ऑफ टाइगर। ठीक है, ये this celebration marks the start of the year of tiger. Option B is the correct answer. और ये देखिए इसको, यह है चाइनीज़ न्यू ईयर, जिसको 1 फरवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। और ये सेलिब्रेशन एक्चुअली चाइनीज़ कम्युनिटी वाले जो लोग हैं उनके इसमें रहता है कि इसमें ईयर ऑफ ईयर ऑफ ऑक्स का जो है ना वो एंड होता है, end of the end of the year of ox और start of the year of tiger ये कहा जाता है। ठीक है, चाइनीज़ ये न्यू ईयर है, वैसे सिर्फ चाइना में नहीं बल्कि मंगोलिया, वियतनाम ये सब में भी ये इसको सेलिब्रेट किया जाता है। India's first zoological park will be come up in, Bharat का पहला भूवैज्ञानिक पार्क स्थापित किया जाएगा कहाँ पे, किस राज्य में? तो भा, भारत का पहला ये जूलॉजिकल पार्क है जिसको सेटअप किया जाएगा मध्य प्रदेश में। Option B is the correct answer. अगर मध्य प्रदेश में भी एग्जैक्टली जाएं तो कहाँ पे? लम्हेटा विलेज है मध्य प्रदेश में, यहीं पे इसको सेटअप किया जाएगा। और ये लम्हेटा विलेज किस ज़िले में है? ये ज़िला है जबलपुर, जबल जबलपुर डिस्ट्रिक्ट ऑफ मध्य प्रदेश। ठीक है, और जबलपुर अगर हमने बताया तो जबलपुर से तो आपको कुछ याद आनी चाहिए। अच्छा नहीं, जबलपुर नहीं, एक्चुअली वो तो आई आई I T Kharagpur ने बनाया था ना, आई I T Kharagpur ने बनाया था वो ओरल कैंसर के लिए, ओरल कैंसर कैंसर के लिए क्या बनाया था? पोर्टेबल डिवाइस। ठीक है, तो ठीक है, आई I T ये खड़गपुर था, जबलपुर नहीं। तो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करी जाएगी इस पार्क के लिए, जूलॉजिकल पार्क के लिए 35 करोड़ रुपए। ठीक है, और एक चीज़, इसकी अप्रूवल किसने दिया इस जूलॉजिकल पार्क को बनाने के लिए? तो आपको मालूम होगा एक है जियोलॉजिकल park of India, जिसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा कोलकाता में। इसने ही अप्रूवल ये दिया है जूलॉजिकल पार्क वहाँ पे स्थापित करने के लिए। जियोलॉजी मतलब आप समझ ही रहे होगे, जियोलॉजी एक study of of earth science कह सकते हैं। जो भी जो भी रॉक्स होते हैं, रॉक्स वगैरह, इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ाई, एक तरह से अर्थ का इतिहास, हिस्ट्री ऑफ अर्थ आप कह सकते हैं, वो जूलॉजी में आ जाता है। ठीक है, कि कौन सा रॉक किस तरह से बना, किस उसका किस तरह से फॉर्मेशन हुआ, कौन सा वाटर किस तरह से बना, कहाँ से आया, ये सब चीज़ों का जो हिस्ट्री है वो जूलॉजी में हम पढ़ते हैं। Next question, who has won the Tata Steel chess tournament 2022? Tata Steel शतरंज टूर्नामेंट 2022 किसने जीता? तो इसको जीता है world famous and world number one chess player Magnus Carlsen. Option A is the correct answer. जी हाँ, प्रेजेंट में मैग्नस कार्लसन जो कि नॉर्वे से बिलोंग करते हैं, ये हैं अभी वर्ल्ड के नंबर वन चेस प्लेयर। और आपको पता होगा कि मैग्नस कार्लसन ने इसके मैग्नस कार्लसन के पहले भारत के थे स्वामीनाथन आनंद। तो जब सॉरी स्वामीनाथन नहीं, विश्वनाथन आनंद, विश्वनाथन आनंद थे इसके पहले नंबर वन। तो मैग्नस कार्लसन विश्वनाथन आनंद को हराकर ही नंबर वन बने और ये अब नंबर वन ही हैं। और ये जो टूर्नामेंट था, ये कौन से टूर्नामेंट था? एट्टी फोर्थ टूर्नामेंट था, जिस जो कहाँ पे हुआ? ये हुआ है विकानजी में, विकांजी में हुआ है। और ये कहाँ पे है ये प्लेस विकांजी? ये आपको मिलेगा नीदरलैंड में। ठीक है, याद रखिएगा। और इसी टूर्नामेंट में एक सेक्शन था चैलेंजर सेक्शन, तो इस सेक्शन को किसने जीता? तो इंडियन ग्रैंड मास्टर ने जीता है इसको, अर्जुन एरिगैसी। ये भारत के तेलंगाना से बिलोंग करते हैं और ये और ये फोर्थ ग्रैंड मास्टर है जिसने चैलेंजर सेक्शन में इस टाटा स्टील चेस टूर्नामेंट को जीता है। इसके पहले ऑलरेडी जीत चुके हैं पी हरिकृष्णा, बी अधियाबन, विदित गुजराती, ये सब लोग जीत चुके हैं। तो ये भी एक नाम याद रखिएगा, अर्जुन एरिगैसी। और एक याद रखिए, तमिलनाडु का एक फोर्टीन ईयर बच्चा है जिसका नाम है भरत भरत सुब्र सुब्रमण्यम भरत सुब्रमण्यम जो बन गया है देश का seventy third grand master obviously chess में। Next question, global centre of excellence in affordable and clean energy inaugurated at at which campus of IIT? किफ़ायती और स्वच्छ ऊर्जा में वैश्विक उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन कहाँ पे किया गया है? तो ये किया गया है IIT Dharwad. Option C is the correct answer. IIT Dharwad आपको कर्नाटक में मिलेगा, ठीक है। और ये जो सॉल्यूशन है यानी कि global centre of excellence in affordable and clean energy है, इसको स्थापित यहाँ पे सेटअप कर कौन रहा है? तो एक कंपनी है Honeywell home town solution, home town solution India foundation, ठीक है। यही ये global centre of excellence in affordable and clean energy setup कर रहा है। Who among the following is the author of the book titled operation Khatm? Operation का क्या नाम है? ऑपरेशन खत्म। निम्नलिखित में से कौन सा कौन ऑपरेशन खत्म नामक पुस्तक के लेखक हैं? तो इसको लिखा है आरसी गंजू और अश्विनी भटनागर ने, यानी option E is the correct answer, more than one, ठीक है। ये जो ऑपरेशन ख़त्म, ये जो बुक है, ये एक्चुअली में उस ऑपरेशन के बारे में है जो जम्मू कश्मीर की पुलिस ने इसको करी थी, जिसमें 22 आतंकवादी मारे थे। एक ग्रुप था जम्मू कश्मीर में जेकेएलएफ, जिस जो आजकल बैंड है, वहाँ पे पहले ये खुलेआम घूमता था वहाँ पे, जिसका नाम है Jammu and Kashmir liberation front. ये इस आतंकवादी ग्रुप को इस इस ग्रुप से ही 22 आतंकवादियों को मारा था ऑपरेशन ख़त्म के तहत हमारे सोल्जर्स ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which company has become the world's leading chip maker by revenue in 2021? कौन सी कंपनी 2021 में राजस्व के हिसाब से दुनिया की अग्रणी चिप मेकर बन गई है? जो चिप वगैरह आता है, जैसे इन, पहले इंटेल इंटेल का भी आप सुनते हो, ज़्यादा ज़्यादातर जो चिप होता है आप लैपटॉप फ़ोन ये सब में तो इंटेल का ही यूज़ होता है ज़्यादातर, ठीक है। तो अब दुनिया की सबसे बड़ी चिप मेकिंग कंपनी बन गई है Samsung. Option A is the correct answer. और आपको मालूम होना चाहिए सैमसंग जो है वो साउथ कोरियन कंपनी है। जी हाँ, साउथ कोरिया की ये कंपनी है सैमसंग। साउथ कोरियन बहुत सारी गाड़ी भी फेमस है भारत में, जैसे हुंडई साउथ कोरियन कंपनी है, Kia Motors South Korean company है, ठीक है, रिनॉल्ट साउथ कोरियन कंपनी है। तो आप समझ सकते हो साउथ कोरियन कंपनी काफ़ी अच्छा खासा कर रही है। और किसके रिपोर्ट के तहत हमें ये मालूम चला है कि दुनिया की world's leading chip maker company है सैमसंग। तो ये कंपनी है एक counter part, actually counter point technology market research. Next question, name the chairman of LIC यानी life insurance corporation whose term has been extended. तो एलआईसी के अध्यक्ष का नाम बताइए जिनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया। तो पहले से भी ये अध्यक्ष थे, तो ऑब्वियसली ये थे M R Kumar. Option B is the correct answer. Next question, what was the profession of Shri Iqbal Singh Kingara who has passed away recently. Shri Iqbal Singh Kingara जिनका हाल ही में निधन हो गया है, उनका पेशा क्या था? तो इकबाल सिंह किंगारा एक स्पिरिचुअल लीडर थे। Option D is the correct answer. Indian socio spiritual leader थे किस कम्युनिटी के? सिख कम्युनिटी के, ठीक है। और यहाँ तक कि इन्हें इसी साल 2022 में ही पद्मश्री देने के लिए अनाउंस किया गया है for social work. Next question, lieutenant lieutenant general Manoj Pande has replaced whom as the new vice chief of army staff. Lieutenant general Manoj Pande ने किस नए थल सेना अध्यक्ष के रूप में प्रति प्रतिस्थापित किया है? यानी कि यहाँ से आपको पूछा जा रहा है और कुछ चीज़ बताया भी जा रहा है कि जो लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे हैं वो अब बन गए हैं vice chief of army staff. Army staff के वाइस चीफ बन चुके हैं। कौन? लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे। लेकिन इन ये किनको रिप्लेस करके ये बने, मतलब इनके जगह पे कौन बने हुए थे? तो इस तरह के सवाल भी आपसे पूछे जा सकते थे।
तो पहले यहाँ पे बने हुए थे Chandi Prasad Mohanty, option C is the correct answer, ठीक है, और इनके जगह पे ये बन गया। अच्छा, ये तो है वाइस चीफ, तो क्वेश्चन यहाँ पे एक अराइज होता है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन है? अभी जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन है, ये सवाल बनता है। जनरल मनोज मुकुंद नरवाने, यहाँ पे याद रखिएगा वाइस चीफ भी हैं मनोज नाम के ही, लेकिन उनको मनोज पांडे हैं, लेकिन और चीफ हैं मनोज मुकुंद नरवाने। अगर नेवी के चीफ पूछूं तो आर हरि कुमार। यहीं पे लगे हाथ एयरफोर्स का ही बता दो तो कौन सा होगा? विवेक राम चौधरी, ठीक है। नेवी, नेवी को हो गए आर हरि कुमार चीफ और एयरफोर्स के विवेक राम चौधरी, और अ, अभी हमने आपको बताया फिर आर्मी का ही बता ही दिया। चलिए हो गया। और वीडियो को लाइक करके ही जाइएगा, ये हमें मोटिवेशन देता है ताकि अच्छे से अच्छे मैं लेक्चर वीडियो बनाकर लाऊं। Thank you for watching Bihar civil, see you in the next video. जय हिंद।